हेलो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं मेरा YouTube channel SK garden and information. Friends, आप सभी का मेरे YouTube channel SK garden and information पर स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से आज मैं सुदर्शन के फ्लावर के बारे में डिस्कशन करूंगा। मैं ये प्लांट कहां से लाया था और मैंने एक प्लांट से कैसे आठ से नौ प्लांट रेडी कर लिए। इन प्लांट्स को मेरे पास अप्रोक्सीमेट आठ से नौ साल हो गए। इसमें हर रेनी सीजन में काफ़ी अच्छी वाइट कलर की फ्लावरिंग होती है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाता हूँ इस वीडियो के माध्यम से।
दोस्तों, जो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये प्लांट आप देख रहे हैं, ये सुदर्शन का प्लांट है। ये प्लांट ऐसा प्लांट है जो घर में लगा हुआ काफ़ी खूबसूरत लगता है, क्योंकि साल भर ये पौधा बिल्कुल ऐसा ही हरा भरा रहता है। फ्रेंड्स, ये प्लांट लगभग ज़ीरो मेंटेनेंस प्लांट है। फ्रेंड्स, इसे मेरे पास अप्रोक्सीमेट आठ से नौ साल हो गए, लेकिन मैंने कभी भी इस प्लांट में कोई फर्टिलाइज़र का यूज नहीं किया। बस इसको देख रेख में मैं इसके जो डेड लीव्स होते हैं मैं उन्हें हमेशा रिमूव कर देता हूं ताकि इनकी खूबसूरती बनी रहे। फ्रेंड्स, इस प्लांट को आप शेडेड एरिया में भी ग्रो कर सकते हो, लेकिन अगर इसे ओपन एरिया में ग्रो किया जाए तो काफ़ी अच्छा ग्रो करता है। फ्रेंड्स, साल भर में इसमें एक बार रेनी सीजन में वाइट कलर की खूबसूरत फ्लावरिंग होती है, जिसमें से काफ़ी अच्छी खुशबू आती है। इस प्लांट के रूट से छोटे-छोटे न्यू प्लांट्स ग्रो करते रहते हैं, जिन्हें आप रिमूव करके न्यू स्थान पे या नए गमले में भी शिफ्ट कर सकते हैं या ग्रो कर सकते हैं। प्लांट औषधि गुणों से भरपूर्ण होता है। इसके लीव्स और रूट्स में जो कंद होता है उसका यूज आयुर्वेदिक दवाइयों के रूप में किया जाता है।
फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकॉन बटन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से प्राप्त हो सके। Thanks for watching my YouTube channel SK garden and information.